Welcome to Target Semester. I hope है कि आप लोग अच्छे होंगे, सही सलामत होंगे। देखिए आज का जो लेक्चर्स है और स्टार्ट करने वाला हूँ मैं जो है न्यू सब्जेक्ट, मतलब जो कि आप लोग का है जूरिस्प्रूडेंस जिसे हम लोग कहते हैं। ये लॉ स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस आप लोग जो है एलएलएम कर रहे हैं या LLB कर रहे हैं या PCSJ की तैयारी कर रहे हैं या आप लोग जो है किसी जो है सब्जेक्ट से रिलेटेड जो है आप लोग जो है पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड है तब भी आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जूरिस्प्रूडेंस आप लोगों को वहाँ से पूछा जाता है। लॉ की उत्पत्ति यहीं से होती है मेरे भाई, यहीं से स्टार्ट होता है और इसी की देन है कि जो है आज हम लोग कानून जान रहे हैं और कानून के बारे में सब कुछ, सबको जो है अलग-अलग राइट्स मिले हैं और सबको अधिकार है कि कानून जानना चाहिए और क्या है आपके राइट्स, क्या है आपकी ड्यूटी, क्या है आपकी लाइबिलिटी, सारी चीज़ आपको जो है यहीं से निकले हैं मेरे भाई। यही कानून का जो है मतलब एक जन्मदाता के रूप में माना जाता है और यहीं से जो है जूरिस्ट जो है, यहीं से जो है विधिशास्त्र लोग जो है अलग-अलग जो है जो है एरिया में निकले और किसी ने आईपीसी लिखा, किसी ने जो है जा कर के सीआरपीसी का कानून बनाया, किसी ने जो है जो है कॉन्ट्रैक्ट लॉ का कानून बनाया। ऐसे ऐसे करके जो है सारी प्रक्रियाओं से लेकर के सारे लेटर से लेकर के सारे जो भी कुछ भी अच्छा लगा उसी हिसाब से कानून जो है जो है समाज के हिसाब से कानून बनता गया मेरे भाई। और आज हम लोग जो है उसको फॉलो भी कर रहे हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे जो है विधि क्या है, what is the law and इसको इंट्रोडक्शन एंड इसका मीनिंग एंड डिफिनीशन सारे चीज़ पढ़ेंगे। एंड जो है इसके पढ़ेंगे हम लोग जो है नेचर, इसकी प्रकृति क्या है। ठीक, ध्यानपूर्वक सुन लीजिए, आप लोग को अच्छे तरीके से बताऊंगा। देखिए इंट्रोडक्शन भी हम लोग पढ़ेंगे और डिफिनीशन भी पढ़ेंगे मेरे भाई, और इसके जो है डिफिनीशन कौन कौन दिया है कौन नहीं दिया है ये भी जानेंगे, और विधिशास्त्र की प्रकृति और इसके शाखाएँ में शाखाएँ के बारे में जानेंगे। लेकिन हम लोग यहाँ नेचर के बारे में जानेंगे, शाखाएँ हम लोग जो है अगले वीडियो में पढ़ेंगे, अगले लेक्चर में। ये फर्स्ट लेक्चर और सेकंड लेक्चर में जो रहेगा उसमें शाखाएँ पढ़ेंगे, क्योंकि शाखाएँ पढ़ेंगे तो ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, करीबन दो ढाई एक डेढ़ दो घंटे का वीडियो होगा, क्योंकि जूरिस्प्रूडेंस बहुत लेंथी सब्जेक्ट है और बहुत अच्छा भी है और लोगों को अच्छे तरीके से समझ भी, भी नहीं आता मेरे भाई। तो लास्ट तक बने रहेगा, पूरी कोशिश किया हूँ मेरे भाई, बहुत मेहनत किया हूँ आप लोगों के लिए। और आप लोग भी अगर आप लोग सेमेस्टर एग्जाम की तैयारी करें तो हंड्रेड टेन परसेंट क्वेश्चन यहीं से आएंगे मेरे भाई, जा करके देख लीजिएगा, आइएगा फिर मेरे से मिलिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा इस तरह हाँ यहाँ से क्वेश्चन आए थे। एक बार पढ़ लिए पूरा जूरिस्प्रूडेंस यहाँ से आप लोग को कंप्लीट हो जाएगा। जो टॉप टेन क्वेश्चन मैंने आपको बताया है LLB के लिए, वो सब सारे लेक्चर्स आपको प्रोवाइड होंगे। उसमें से जो इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है वही लेक्चर, क्योंकि आपके जो LLB के स्टूडेंट हैं जो Lucknow University से है उसके एफिलिएटेड कॉलेज से, उन लोग का एग्जाम होने वाला है सेमेस्टर, और बीस से किसी का स्टार्ट है कल से और किसी का इक्कीस से। तो आज सारे लेक्चर्स रिकॉर्ड हो जाएंगे और आपको प्रोवाइड हो जाएगा। क्योंकि आप लोगों ने बहुत लेट जो रिक्वायरमेंट किया तो इसीलिए मुझे देना पड़ रहा है लेक्चर्स। और अगर आप लोग पहले से अगर एक्टिव होते तो आप लोगों को बहुत पहले लेक्चर्स मिल गया होता। तो कोई बात नहीं मेरे भाई, जो भी हाथ लग जाए वही साथ हो जो है लेके जाइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
देखिए विधि क्या है, व्हाट इज़ द लॉ. कानून ऐसा एक सिद्धांत या नियम है जो किसी समुदाय में किसी पर जो है प्रतिकरण द्वारा स्थापित करना या किया जाता है और उनके लोगों पर लागू किया जाता है। इसी को जो हम लोग लॉ कहते हैं, चाहे वह कानून के रूप में हो या प्रथा के रूप में, दोनों रूप में। चाहे पहले क्या होता था, प्रथा के रूप में हम लोग जो है सारी चीज़ें कहते हैं, राजा के बेटा राजा, ये परंपराएं चली आती थी। और अब क्या होता है, अब कानून बन गया सबके लिए, और तब पुलिस जाती है और सब हर एक लोग जाते हैं इंक्वायरी करने के लिए, जिस हिसाब से जो आप लोग के केसेस से रहते हैं उस हिसाब से, ठीक। ये सब सारी चीज़ें ला है। यही चीज़ इंग्लिश में लिखा है, इंग्लिश में आप लोग जो है रीड कर लीजिए। देखिए बता दे रहा हूँ, law is the principle और rule what is the establish by an authority in a community and apply to their people what their, uh, when there in the form of law और कस्टम। यही सब सारी चीज़ें दिया गया, इसको हिंदी में दिया गया और इंग्लिश में दिया गया, ठीक। आप लोग इंग्लिश जो है रीड कर लीजिएगा। देखिए न्याय विदों ने अलग-अलग जो है दृष्टिकोण से, दूसरा पॉइंट है, कानून को अलग-अलग तरह से परिभाषित किया है। इसे हिंदू न्यायशास्त्र में धर्म व इस्लामी व्यवस्था में हुकुम कहा गया है और रोमन भाषा में इसे जो है जस कहा गया, ठीक, पता होगा। और इस्लामी भाषा में इसे हुकुम कहते हैं और हम लोग जो है रोमन भाषा में इसे जो है जस कहते हैं। यही चीज़ आपको इंग्लिश वाले स्टूडेंट है तो इंग्लिश मीडियम वाले दोनों में लेक्चर्स आपको प्रोवाइड होंगे, ठीक। तो आप लोग यहाँ देखिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए और पढ़ लीजिए, वही चीज़ है। अब ऑस्टिन के अनुसार देखिए, ऑस्टिन जो है विधिशास्त्र है एक, उन्होंने क्या कहा कि ऑस्टिन के अनुसार, आप लोग ऑस्टिन पढ़े होंगे जो इंटर हाई स्कूल में, ऑस्टिन के अनुसार विधि जो है संप्रभु का आदेश है और उल्लंघन करने पर दंड का प्रावधान होता है। विधि नैतिकता से भिन्न है मेरे भाई, नैतिकता में किसी आदेश को ना मानने पर दंड का कोई प्रावधान नहीं है। लेकिन विधि देखिए एक बार आप क्या कहते हैं नैतिकता के अनुसार पे, प्रथा के अनुसार पे अगर थोड़ा बहुत भूल भी कर देते तो लोग क्षमा कर देते, लेकिन कानून है, अगर कानून में अगर आप क्षमा जो है गलती कर रहे हैं तो यहाँ आप लोग को क्षमा नहीं मिलने वाले, यहाँ आप लोग को सज़ा मिलेगा, दंड मिलने वाला, ठीक, आईपीसी के तहत। तो ये सब ये हिंदी इंग्लिश में है, इसे जो है आप लोग जो है स्क्रीनशॉट लीजिए और पढ़ लीजिए, क्योंकि अगर ऐसे हम पढ़ाएंगे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा मेरे भाई। बस समझना चाहिए कि क्या चीज़ कह रहा है, आप लिख लेंगे वैसे ही। देखिए इंट्रोडक्शन ऑफ जूरिस्प्रूडेंस क्या है, इंट्रोडक्शन देखिए, इसके मीनिंग देखिए। द वर्ड जूरिस्प्रूडेंस देखिए derive from the Latin term jurisprudence, ये लैटिन भाषा में इसे ड्राइव किया गया है इस जूरिस्प्रूडेंस को। आगे देखिए, जिसे हम लोग कहते हैं ज्यूरिस, लॉ एंड लीगल भी जिसे हम लोग कहते हैं। और देखिए प्रूडेंटिया, द स्टडी और नॉलेज के बारे में ये बताता है। द स्टडी और नॉलेज ऑफ लॉ जूरिस्प्रूडेंस देखिए covers the whole body of legal principle in the world, मतलब legal principle in the world के बारे में बताता है ये, ठीक।
डिफिनीशन इसका जान लीजिए, परिभाषा जिसे हम लोग कहते हैं, क्या कह रहा है, some of the definition of the term jurisprudence given by various देखिए इमिनेंट जूरिस्ट एज अंडर के बारे में ये सब सारी चीज़ें कह रहा है। ऑस्टिन ने क्या कहा देख लीजिए। ऑस्टिन ने कहा the philosophy of positive law, jurisprudence को जो है ऑस्टिन ने कहा कि ये फिलोसफी से लिया गया और ये पॉजिटिव लॉ है। ठीक, देखिए Austin divide jurisprudence into two classes में जो है दो पार्ट में जो है डिवाइड कर दिए थे ऑस्टिन, जिसे हम लोग पहला कहते हैं जनरल जूरिस्प्रूडेंस, जिसे हम लोग कहते हैं फिजियोलॉजी और पॉजिटिव लॉ, और जिस, जिसे हम लोग कहते हैं। और दूसरा है आप लोग का देखिए पार्टिकुलर जूरिस्प्रूडेंस, जिसे कहते हैं हम लोग जो है is the science, is the science of any such system of जो है पॉजिटिव लॉ, ये चीज़ कहते हैं। ये दोनों पॉइंट आप लोग का जो है ऑस्टिन के द्वारा कहा गया, तो इसे जरूर लिख लीजिए, इसे नोट डाउन करिए। आप लोग नोट बना लेना बहुत अच्छी बात है, बहुत कुछ मिलने वाला है यहाँ से। ऐसे ही आप लोग को जो अलग सब्जेक्ट जो आएगा वो आप लोग के एग्जाम के अकॉर्डिंग चलता रहेगा, क्योंकि आपके बीच बीच में एक दो दिन गैप है। तो बहुत कोशिश करूँगा, मेरे पूरी कोशिश करूँगा कि आपको पूरे लेक्चर्स प्रोवाइड हो जाएंगे। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। डिफिनीशन ऑफ हॉलैंड के ने क्या कहा, jurisprudence is the formal science of the positive law. जो इन्होंने कहा हॉलैंड ने कि जूरिस्प्रूडेंस क्या है, फॉर्मल साइंस का ये का कानून है जो कि पॉजिटिव लॉ से बिलोंग करता है। ठीक, डिफिनीशन ऑफ सामान का ने क्या कहा, सामान देखिए क्या, क्या कह रहे हैं, जूरिस्प्रूडेंस देखिए can be defined into two sense. Number first क्या है, in the generic sense jurisprudence can be defined as a science of civil law. ये चीज़ें कह रहे हैं इसमें, ये साइंस ऑफ सिविल लॉ जो कि आप लोग का पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट क्या है, in the specific sense jurisprudence या can be defined as the science of the first principle of civil law. ये साइंस का जो है first principle of civil law है। ठीक, डिफिनेशन देखिए कीटन के अनुसार क्या कह रहा है, बेस्ट डिफाइन डिफिनेशन अभी तक जो है यही मानी जाती है, जो कि कहा jurisprudence is the study and जो है systematic arrangement of the general principle of law. ये बहुत अच्छा लगता है मुझे भी, जो कि आप लोग का ये क्या है, स्टडी है और एंड जो है सिस्टमेटिक जो तरीके बैठ जाए, जो सिस्टमेटिक तरीके से जो है उस कानून का फॉलो है, और अरेंजमेंट, अरेंजमेंट का मतलब जो आप उसमें जो है मिलजुल करके जो उस चीज़ को निकाल लें। ठीक, इसे हम लोग कहते हैं जनरल प्रिंसिपल ऑफ जूरिस्प्रूडेंस, मतलब लॉ का जो है जनरल प्रिंसिपल इसे हम लोग कहते हैं। ठीक, आप लोग को यहाँ पता चल चुका होगा। अब आगे देखिए, अब हम लोग देखेंगे मेरे भाई, आप लोग डेफिनेशन नेचर ये इसके बारे में आप लोग पढ़ चुके हैं, मीनिंग भी पढ़ चुके हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे यहाँ जो है what are the nature and school at jurisprudence, विधिशास्त्र प्रकृति और शाखाएं क्या है, और शाखाएं के बारे में छोड़िए, प्रकृति पहले देखिए क्या है।
विधिशास्त्र jurisprudence क्या है? विधिशास्त्र के बुनियादी सिद्धांतों का अध्ययन ही विधिशास्त्र या विधिशास्त्र विधि का वह शाखा है जिसमें विधि की परिभाषा, व्याख्या, स्रोत, कारण, प्रकृति, क्षेत्र, उपयोगिता आदि है। ऐसे संबंधित विविध पहलुओं का अध्ययन किया जाता है मेरे भाई पूरी तरह से अच्छे तरीके से उसके बारे में। विधि राज्य की ऐसा साधन है जिसके द्वारा जो है मनुष्यों के आचरण, व्यवहार और कार्य प्रणाली को नियंत्रित किया जाता है, जिसकी वजह से शांति व्यवस्था कायम रहती है। ये विधि है, ये कानून है मेरे भाई। ऐसा नहीं है कि कुछ जो है सिस्टम आप लोग को सुरक्षा नहीं मिलती, बहुत कुछ मिलती है। विधि की जो है, विधि शास्त्र की प्रकृति देखें, नेचर ऑफ jurisprudence क्या कह रहा है। विधि शास्त्र की प्रकृति में मतभेद है, कुछ विधि शास्त्री इसको कला और कुछ ने जो है इसे विज्ञान कहा है। इसके लिए मैं इसलिए ये चर्चा का विषय है। और विधि शास्त्री कला या विज्ञान या कुछ और, मतलब अलग अलग विधि शास्त्री अलग अलग जो अपना ओपिनियन देते रहे। किसी ने जो है कला कहा इसे, किसी ने किसी ने विज्ञान कहा, किसी ने और कुछ कहा, ऐसे सब सारी चीज़ें। देखिए पहला पॉइंट क्या, विधिशास्त्र, विधिशास्त्र कला है क्या? विधिशास्त्र जो है कला है, इसके बारे में जान लीजिए। कला में समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, इतिहास, राजनीति शास्त्र मतलब राजनीति विज्ञान आदि विषय आता है। विधि निर्माण करते समय इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। समाज पर विधि का असर होता है, जैसे महिला आरक-, जो आरक्षण, विवाह की जो है पूरी तरह जो है होती है या ईटीसी। इतिहास में अध्ययन करते हैं कि विधि का विकास जैसे हुआ, विधि की कमियों में सुधार कैसे हुआ, यदि आदि ये सब सारी चीज़ें। अर्थव्यवस्था पर भी विधि का असर होता है, जैसे व्यापार, मजदूरों, महिलाओं व बाल मजदूरों पर पूरी तरह असर पड़ता है। ये राजनीतिक विज्ञान पर क्या चीज़ें कह रही है, पर में भी जो है क्या होता है, असर होता है, जैसे विधि में व्यक्ति के अधिकार व कर्तव्य पर जो है असर आदि, ये सब सारी चीज़ें, सॉरी मेरे भाई, ये सब सारी चीज़ें इसमें बताई जाती है। अगला देखिए आप लोग का दूसरा पार्ट है विधि, क्या विधिशास्त्र विज्ञान है, ये, ये जान लीजिए। इस jurisprudence एंड साइंस, किसी वस्तु का क्रमबद्ध ज्ञान जिसे हम लोग कहते हैं सिस्टमेटिक स्टडी, ही विज्ञान है मेरे भाई। आमतौर पर सामाजिक विज्ञान के विषयों का विज्ञान के समूह में नहीं रखा जाता है, क्योंकि इसका अध्ययन भौतिक विज्ञान फिजिक्स की जो है तरह नहीं होता है मेरे भाई। परंतु व्यापक नज़रिए देखिए आप लोग का जो है व्यापक नज़रिए से देखा जाए तो जो है कर्मिक अध्ययन जो है देखिए साइंटिफिक स्टडी करने वाले हर एक विषय को जो है कहा जा सकता है या कहा जा कहा जा सकता है, चाहे वह भौतिक विषयों से संबंधित हो या सामाजिक विषयों से। हालैंड के अनुसार देखिए क्या कह रहे हैं, हालैंड जी ने क्या कहा अनुसार औपचारिक फॉर्मल या विश्लेषणात्मक एनालिटिकल विज्ञान है, भौतिक नहीं। यह विभिन्न देशों की विधियों का अध्ययन और गहराई से नहीं करता है। विभिन्न देशों की विद्वानों में समान रूप से मौजूद होता है। इसको विज्ञान इसलिए कहा जाता है क्योंकि विधिशास्त्र एक क्रमबद्ध ज्ञान, सिस्टमेटिक जो है नॉलेज की शाखा के अंतर्गत विभिन्न देशों के विद्वानों विधानों के आदर्श सिद्धांत सिद्धांतों व धाराओं के अपने अंदर शामिल करता है। इस इसी कारण विधिशास्त्र को वीर का विज्ञान कहते हैं मेरे भाई। यही मेन कारण है। ये सब सारी चीज़ें जो है साइंस से रिलेटेड जो है मिल करके बनता है, तो इसीलिए विधिशास्त्र को जो है साइंस का विज्ञान कहते हैं। ठीक, विधिशास्त्र को विधि का विज्ञान कहा जाता है। ये कब कब कहा जाता है? विधिशास्त्रियों को आपत्ति भी है इसमें, कुछ विधिशास्त्रियों को आपत्ति है और इसे जो है विधि का विज्ञान कहा भी जाता है। देखिए प्रोफेसर ग्रे के अनुसार जो है हालैंड की परिभाषा जो है सीक्रेट डेरो व स्पष्ट नॉट क्लियर है मेरे भाई पूरी तरह जो है इन्होंने कहा ग्रे ने। अब ग्रे देखिए कौन क्या कह रहे हैं। विधिशास्त्र भी उतना ही औपचारिक है जितना कि जो है शरीर विज्ञान, साइंस ऑफ द बॉडी औपचारिक है। जितना भी शब्द का प्रयोग करके हालैंड ने विधिशास्त्र के बाह्य रूप पर जोर दिया है, उसके आंतरिक विषय पर नहीं, उसने विधिशास्त्र के प्रयोग पर भी ध्यान नहीं दिया पूरी तरह। ये सब सारी चीज़ें इसमें बताया जा रहा है। हालैंड का औपचारिक विज्ञान फॉर्मल साइंस से मतलब यह था कि जो है विधिशास्त्र के जो है कल वैज्ञानिक प्रणाली साइंटिफिक मेथड के द्वारा जो है विधि के उद्देश्यों, पदावधियों व विचारों का अध्ययन करता है, वैज्ञानिक प्रणाली के स्थल तथ्यों का नहीं मेरे भाई। ये सब सारी चीज़ें इसमें। इसी प्रकार विधिशास्त्र भी वैज्ञानिक प्रणाली के ऐसे ही औपचारिक सिद्धांतों का अध्ययन करता है, उन सिद्धांतों की रचना करने वाले जो है तथ्यों को नहीं। विधिशास्त्र की प्रकृति में मतभेद क्या है? विधिशास्त्र में मतभेद है, इसलिए इसे कला व विज्ञान दोनों कहा जाता है। विधिशास्त्र को विज्ञान का कहना जो है अधिक उचित होगा। जिस प्रकार विज्ञान में नए नए तरीकों को जो है खोज कर जो है उनके क्रमबद्ध अध्ययन द्वारा जो है आवश्यक प्रयोग करके निष्कर्ष निकाले जाते हैं, ठीक उसी प्रकार विधिशास्त्र में जो है सामाजिक प्रणाली के व्यवहार और उसके जो है नियंत्रण हेतु मूलभूत सिद्धांत वैज्ञानिक विधि व्यवहार व उसके जो नियंत्रण हेतु मूलभूत हाँ, वैज्ञानिक विधि से अध्ययन करके जो निष्कर्ष निकाला जाता है, इसलिए इसको जो है विज्ञान कहा जाता है मेरे भाई। सिंपल था मतलब। इस प्रकार यह कहा जाता है कि जो विधिशास्त्र जो सैद्धांतिक सैद्धांतिक रूप से विज्ञान है, भौतिक विज्ञान की तरह विज्ञान नहीं है मेरे भाई। ये सैद्धांतिक रूप से पूरी तरह जो है विधिशास्त्र विज्ञान है, जो कि भौतिक विज्ञान जैसे आप लोग साइंस पढ़ते हैं, फिजिक्स पढ़ते हैं, ये सब सारी चीज़ें से रिलेटेड ये नहीं है मेरे भाई। सिंपल सा मतलब मेरे। अब इसके प्रमुख विशेषताएं यहाँ देखिए आप लोग के जो है, इसको जो है नेक्स्ट वीडियो में जो है कंप्लीट करेंगे मेरे भाई, नहीं तो वीडियो आपको काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो आप लोग ध्यानपूर्वक बने रहेगा मेरे साथ, आपको बहुत कुछ यहाँ से मिलेगा। तो thank you, tata, take care, bye bye, best of luck. हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ, बने रहेगा मेरे साथ। Thank you.